दोस्तों आज हम अनबॉक्स करेंगे आईटेल का स्मार्टफोन जो हमने पहले भी अनबॉक्स किया है S23 plus, जो कि बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है दोस्तों, क्योंकि ये सबसे सस्ता जो है कर्व डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन है और यूट्यूब इंस्टाग्राम सब जगह जो है बिल्कुल बैंग हो गई इसकी वीडियो। तो इस वीडियो में मैं इसकी Unboxing करूंगा अब दोस्तों White colour में। तो हमारे पास आ चुका है दोस्तों ये White colour में, और देखेंगे S23 plus जो है दोस्तों आपको कैसा स्मार्टफोन मिलता है। और इसका जो प्राइस है वो चौदह हज़ार के आसपास है। बॉक्स White colour में भी आपको कुछ इस तरीके से मिल जाता है, इसका ब्लैक कलर में। पीछे की तरफ ये सारी स्पेसिफिकेशंस दी गई हैं। अगर आप एक कर्व डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन खरीदने की सोच रहे हैं वो भी बहुत ही कम बजट में, तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो बॉक्स पे रेट तो काफ़ी ज़्यादा है। बाकी दोस्तों सबसे पहले इसके बॉक्स में आपको एक मिनी बॉक्स मिलता है जो कि कुछ इस तरीके से सौ दिन की जो है डिस्प्ले की वारंटी है, गिरने के बाद टूट जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं है। कवर मिलता है ट्रांसपेरेंट कुछ इस तरीके से हार्ड प्लास्टिक के टाइप का, और फ़ोन मिल जाता है जो कि हमारे पास White colour में इस बार। और दोस्तों टाइप सी केबल दी गई है रैपर के अंदर कुछ इस तरीके से, जो कि काफ़ी बढ़िया क्वालिटी के साथ आती है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है आपको ये White colour में जो है चार्जर एक बॉक्स के अंदर, जिसमें बाहर तो लगा हुआ है सिम इजेक्टर टूल और अंदर ही है अट्ठारह वाट का चार्जर। तो चार्जर आपको 18 वाट का मिलता है, इतना ज़्यादा फास्ट नहीं मिलता, नॉर्मल टाइप का मिल जाता है। इसके प्राइस को देखते हुए चौदह हज़ार फोर्टीन थाउजेंड जो इसका प्राइस है। तो बॉक्स के कंटेंट्स तो एवरेज टाइप के आपको मिलते हैं दोस्तों, कोई ज़्यादा मतलब आपको चार्जर ज़्यादा फास्ट नहीं दिया गया। चलिए बात करते हैं सबसे मेन चीज़, White colour में आपको आईटेल का S23 plus जो है दिखने में कैसा मिलता है और इसके अंदर आपको जो लुक मिलता है इसका कैसा है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों इसका डिज़ाइन जो है कुछ इस तरीके से आपको White colour में मिल जाता है और भी ज़्यादा मतलब डिफाइन मिल जाता है कुछ इस तरीके से, जो कि पहले हमारे पास ब्लू कलर था उससे भी ज़्यादा बढ़िया आपको मिल जाता है ये, क्योंकि इसके अंदर आपको मल्टीपल कलर्स के इफेक्ट देखने को मिलते हैं जब आप इसको लाइट में कुछ इस तरीके से मूव करते हैं। तो दोस्तों डिज़ाइन तो इसके अंदर लुक वाइज काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिया गया है, वाइट और ब्लू कलर का कॉम्बिनेशन इसके अंदर आपको मिल जाता है। कैमरे का मॉड्यूल आप देख सकते हैं, मतलब आईफोन भी फेल है इसके आगे। और कर्वनेस आपको देखने को मिलती है बैक पैनल पर। मैट फिनिश में आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है, तो स्क्रैचेस वगैरह की प्रॉब्लम जो है बहुत ही कम देखने को आपको मिलती है और काफ़ी ज़्यादा जो है दोस्तों ये कॉम्पैक्ट भी लगता है। इसी के साथ दोस्तों डिस्प्ले के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको जो है 6.7 इंच के आसपास डिस्प्ले दी गई है, साढ़े छः इंच और ज़्यादा ही बड़ी डिस्प्ले मिलती है, जिसके अंदर आपको एजिस बेजल्स भी बहुत कम दिए गए हैं। और रेट को देखते हुए दोस्तों इसके अंदर आपको ये चीज़ बहुत ही बढ़िया मिलती है, मतलब एमोलेड डिस्प्ले इसमें आपको मिलती है, जो कि आपको ज़्यादातर स्मार्टफोन्स में सभी में मतलब आजकल जो है आपको I P S ही मिलती है। एमोलेड तो मतलब इक्का दुक्का ही कोई स्मार्टफोन होगा जिसके अंदर आपको मिलती है, तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। यूज़र इंटरफेस इस तरीके से दिया गया है, आप इसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। चलाने में तो दोस्तों नॉर्मल टाइप का स्मार्टफोन लगता है, बाकी दोस्तों आपकी जो ये पसंद के ऊपर मैटर करता है कि आपको आईटेल के स्मार्टफोन्स जो है कैसे लगते हैं। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको जो है मैं वॉलपेपर चेंज करके दिखाता हूँ, थोड़ी डिस्प्ले की क्वालिटी और अच्छे से डिफाइन हो जाएगी। बाकी डिस्प्ले में आपको रिफ्रेश रेट ज़्यादा नहीं मिलता, तो ये इसके अंदर कमी है, नॉर्मल सिक्सटी हर्ट्स का रिफ्रेश रेट दिया गया है। लेकिन जो चीज़ माननी पड़ेगी दोस्तों, जो कर्वनेस है ना इसके डिस्प्ले में, वो क्या ही कमाल की आपको मिलती है। ऊपर से इसके अंदर आपको क्वालिटी भी बहुत बढ़िया मिल जाती है, तो डिस्प्ले की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, साइज़ भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और दोस्तों कर्व डिस्प्ले तो का तो मतलब क्या ही कहना, जो कि इसके अंदर आपको डिज़ाइन मिल जाता है वो तो इसके डिज़ाइन को बहुत ही ज़्यादा यूनिक बना देता है इस प्राइस पॉइंट पर। कलर्स वगैरह भी काफ़ी अच्छे हैं डिस्प्ले के। इसी के साथ इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है इसमें, डिस्प्ले के अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर है, तो ये चीज़ काफ़ी कमाल की है।
नीचे की तरफ सिम कार्ड जो है, सिम की ट्रे मिल जाती है, दो सिम कार्ड लगा सकते हैं। और दोस्तों ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो इस तरीके का डिज़ाइन है, साइडों में वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन है। रैम और स्टोरेज भी काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर आपको मिल जाती है। आठ जी बी रैम है, दो सौ छप्पन जी बी इंटरनल स्टोरेज है, eight G B RAM, two fifty six G B internal storage इसके अंदर आपको मिल जाती है। तो दोस्तों रैम और स्टोरेज को लेकर भी आईटेल का एस ट्वेंटी थ्री प्लस बहुत बढ़िया है। लेकिन एक चीज़ जो इसके अंदर कमी लगी मुझे दोस्तों, ये है एक four G smartphone, five G नहीं है, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। एंड्रॉयड का इसके अंदर आपको लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है, एंड्रॉयड थर्टीन। इसको रिस्टार्ट करके भी मैं जल्दी से आपको दिखा देता हूँ इसके अंदर आपको जो स्पीड वगैरह देखने को मिलती है वो कैसे मिलती है, प्रोसेसर कैसा दिया गया है। तो इसके अंदर आपको यूनिसॉक का tiger T six one six processor मिलता है दोस्तों। अगर आप एक हैवी यूज़र है ना, जैसे डे टू डे यूज़ आपका मतलब गेम वगैरह नहीं खेलना है आपको, थोड़ा बहुत काम करना है, तो दोस्तों इसके अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। नॉर्मल यूज़ के हिसाब से ये स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया, प्रोसेसर ठीक ठाक मिल जाता है। लेकिन अगर आपको जो दोस्तों गेमिंग करनी है, मल्टीटास्किंग ज़्यादा करनी है, काम वगैरह करना है फ़ोन से, तो वैसा प्रोसेसर इसके अंदर आपको इतना बढ़िया नहीं दिया गया है जितना ज़्यादा इसका प्राइस है। तो प्रोसेसर को लेकर दोस्तों आपको ये एवरेज टाइप का मिल जाता है, नॉर्मल यूज़ के अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। रैम भी इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा मिल जाती है, आठ जी बी रैम है और एक्सपेंड भी आप कर सकते हैं, और स्टोरेज भी काफ़ी सही है। तो रीस्टार्ट टेस्ट में भी काफ़ी अच्छे से परफॉर्म करता है, ऐप्स ओपनिंग टाइम भी सही है। बाकी गेमिंग के अंदर आपको दिक्कत होगी, नॉर्मल यूज़ के अंदर प्रॉब्लम नहीं होगी। फिफ्टी एम पी का इसके अंदर आपको बैक साइड पर मेन कैमरा दिया गया है, उसकी परफॉर्मेंस भी आपको प्राइस के हिसाब से सही मिल जाती है, कलर्स वगैरह फोटोज़ के आपको सही मिल जाते हैं। तो कुछ इस तरीके से जो है कैमरे की परफॉर्मेंस है। पाँच हज़ार एम एच की इसके अंदर आपको बैटरी दी गई है, एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से मिल जाएगा, तो ये चीज़ भी काफ़ी बढ़िया है। तो बस एक तो ये प्रोसेसर इसके अंदर आपको नॉर्मल टाइप का मिलता है, दूसरा जो है फोर जी स्मार्टफोन है, ये दो कमियां मुझे इसके अंदर लगी। बाकी डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, डिज़ाइन है, साइज़ है, in display fingerprint scanner, back side से डिज़ाइन मतलब आईफोन का भाई लगता है बिल्कुल। कैमरे की परफॉर्मेंस और रैम और स्टोरेज तो काफ़ी ज़्यादा है, बैटरी अच्छी है, तो सारी खूबियाँ जो है प्राइस को देखते हुए ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हैं। अब आप बताइएगा White colour में आपको ये कैसा लगा कैसा नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों इसको लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो शेयर ज़रूर करिएगा दोस्तों के साथ। चलिए मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।